ये है Vividhbharati.
Celluloid Ke Sitaare.
Celluloid Ke Sitaare इस कार्यक्रम में आज हमारे मेहमान हैं गीतकार, पटकथा और संवाद लेखक Suraj Sanim। आपसे बातचीत कर रहे हैं सूरज शुक्ला।
सूरज जी, Vividhbharati स्टूडियो में आपका स्वागत है और हम चाहेंगे कि आप अपनी जिंदगी के कुछ पन्ने हमारे बीच खोलें।
साहब, मीना कुमारी का एक शेर है, तुम क्या करोगे सुनकर मुझसे मेरी कहानी, बेलुत्फ जिंदगी के किस्से हैं फीके फीके। और अकबर इलाहाबादी का एक दूसरा शेर है कि क्या कहें अब आपका कार्य नुमाया कर गए, बीए की नौकर हुए, पेंशन ली और मर गए। दोनों शेरों के बीच में ही मेरी जिंदगी की कहानी छुपी है।
हुजूर, हर कामयाब आदमी की जिंदगी की कहानी होती तो फीकी फीकी है, लेकिन फिर भी हम जानना चाहेंगे कि आप मूलतः रहने वाले कहाँ के हैं?
रहने वाला हूँ मैं बलूचिस्तान के कंटोनमेंट नगर लोरालाई का। बचपन, जवानी, एजुकेशन लुधियाना में ली है और बाकी ज़िंदगी तकरीबन बॉम्बे में गुजार दी है।
मुंबई कब और कैसे आना हुआ?
72 में आया, जैसे बाकी लोग आते हैं। उन दिनों रेलवे में एक थर्ड क्लास होती थी, जिसे आजकल आप लोग सेकंड क्लास कहते हैं, उसके स्लीपर में आया था।
और लेखन की शुरुआत कैसे हुई आपकी?
कहानियाँ लिखने का शौक बचपन से था। मेरा ख्याल है पाँच छः साल की उम्र में मैंने पहली कहानी एक घड़ ली थी। कॉलेज के ज़माने में कहानियाँ छपनी शुरू हो गई थीं, तो ख्याल आया कि क्यों ना बॉम्बे चलें और ये जो घिसी पिटी कहानियाँ हैं इनके रुझान को बदलें। फिल्मों के रुझान को तो नहीं बदल पाए साहब, खुद ही बदल गए, नमक की कान में आकर नमक हो गए।
आपके पसंदीदा फिल्म मेकर कौन से रहे Suraj Sanim साहब?
मेरे पसंदीदा मेकर्स हैं गुरुदत्त, बिमल राय, प्रियदर्शन, विजय आनंद, ब्रिज।
इन सब के साथ आपने काम किया, लेकिन इन सब की पिक्चरों का जो पसंदीदा आपका गीत है, उसमें पहला जो सबसे ज़्यादा पसंद गीत आपका कौन सा है?
ये कहना गलत होगा कि इन सब के साथ मैंने काम किया है। ये इनमें से अक्सर लोग उस ज़माने के हैं जिन दिनों मैं बच्चा था और फ़िल्में शौक शौक से देखा करता था। लेकिन आइए, जब बातचीत चल रही है पसंद के गानों की, तो मैं आपको पहला वो गीत सुनाता हूँ जो मुझे लगता है जैसे मेरी ज़िंदगी की कहानी हो। मन रे काहे न धीर धरे, चित्रलेखा में।
गुलशन नंदा जैसे लेखक जिनके उपन्यास तो काफ़ी मशहूर रहे, लेकिन उन पर बनी फ़िल्में नहीं चली, आप इसमें किसकी गलती मानते हैं?
ये कहना गलत होगा कि गुलशन नंदा के नावलों पर बनी हुई फ़िल्में नहीं चली। उनकी अक्सर फ़िल्में कामयाब रहीं, सिल्वर जुबली हिट रहीं। और कारण इसका ये है कि जैसे लोग उनके नावल पढ़ने वाले हैं, वैसे लोग फ़िल्में देखने वाले हैं।
सूरज साहब, इस शहर में आने के बाद और काम पाने के बीच का जो फासला होता है, जिसे यहाँ स्ट्रगल कहा जाता है, वो स्ट्रगल आपका किस तरह, कैसे आपने मतलब काम पाने की शुरुआत कैसे हुई, कहाँ से शुरुआत हुई?
शुक्ल जी, जब मैं बम्बे में आया तो चार पाँच और ऐसे लोगों को जानता था जो मेरे साथ ही बम्बे में आए थे, कुछ लोग दिल्ली से, कुछ बाकी शहरों से। और हम पाँच छह फ़िल्मों में काम पाना चाहते थे, लेकिन हमें से कोई भी ये नहीं जानता था कि वो क्या काम करना चाहता है। एक्टर बनना चाहता है, राइटर बनना चाहता है, डायरेक्टर बनना चाहता है, बस फ़िल्मों में काम करना है। और मैं तो ये भी नहीं जानता था स्टूडियो कहाँ पर है, दफ्तर कहाँ है, तो घर पे पड़ा रहता था। तो एक आपको दिलचस्प बात बताता हूँ कि हर संडे के संडे वो एक दूसरा स्ट्रगलर मेरे पास आया करता था और मुझसे पूछता था कहीं काम बना। तो मैं ये कहते कहते थक गया था कि कहीं काम नहीं बना, मैं किसी को जानता नहीं। एक संडे को वो मेरे पास आया और उसने फिर पूछा कि सूरज साहब कहीं काम मिला?
जी।
तो मैंने कहा काम मिला? बोले कहाँ? मैं कहा मैंने कहानी भेज दी है, अब स्टोरी भी लिख रहा हूँ, Screenplay भी लिख रहा हूँ, डायलॉग भी लिख रहा हूँ।
जी जी।
बोले प्रोड्यूसर कौन है? मैंने कहा विजय आनंद। डायरेक्टर कौन है? मैंने कहा विजय आनंद। विजय आनंद का नाम मैंने इसलिए लिया कि वो मेरे फेवरेट डायरेक्टर थे।
जी।
तो सेटअप क्या है? मैं कहा देवानंद, हेमा मालिनी। देवानंद, हेमा मालिनी, म्यूजिक कौन दे रहा है? S D Burman. वो ज़ाहिर है कि ये बातें इसलिए कि देवानंद ही होगा विजयानंद की फ़िल्म में और म्यूजिक डायरेक्टर उनके परमानेंट एस डी बर्मन होते थे।
जी, एक एक सेटअप बना हुआ था।
हाँ, तो मैंने वो सेटअप दोहरा दिया।
जी।
तो बोला अच्छा तो गाने कौन लिख रहा है? वो गीतकार बनना चाहते थे।
जी जी।
तो मैंने कहा नीरज। बोले यार गीत मेरे को दिलवा दो।
हाँ हाँ।
मैं कहा यार साबरदा तुम पागल हुए हो, तुमको गीत दिलवा दूँ? मैं नया आदमी, मैं किसी की सिफारिश कहाँ से कर सकता हूँ?
हम्म।
तो सब हमारे यहाँ कहावत है कि कभी कभी जबान पर सरस्वती बैठी होती है।
जी।
जो मैंने पहली पिक्चर साइन की, यकीन कीजिए उसके producer director Vijay Anand, heroine hero Devanand, उस वक्त शुरू में हीरोइन शर्मिला टैगोर और music S D Burman and Neeraj.
जी। जी।
तो शर्मिला को कहानी सुनाने के लिए गए, पहले उसने हाँ कर दी थी, अनाउंसमेंट भी हो गई।
जी।
तो विजयानंद कहानी सुनाने के लिए गए, लौट कर आए तो बोले यार शर्मिला ने तो ना कर दी है। उसने कहा कि मैं तो एक ऐसी फिल्म में काम करना चाहती हूँ जैसे आपने तेरे मेरे सपने बनाई थी, और ये छुपा रुस्तम जैसी फिल्म आप बना रहे हैं तो इसमें तो मैं काम नहीं करूंगी, तो किसको लें?
जी।
तो मैंने कहा जी हेमा मालिनी को लीजिए। तो यानी वो सरस्वती वाली बात कि शर्मिला टैगोर साइन होकर ड्रॉप हो गई और हेमा मालिनी आ गई।
जी जी।
अच्छा, तो बात यह है कि वो काम मिला कैसे?
जी।
तो साहब एक ऐसे राइटर से मुलाकात हो गई जो उन दिनों तीन चार अच्छी फिल्में लिख रहे थे, और पता चला कि वो मैट्रिक फेल है, और उन हिंदी भी उनको कुछ ठीक से नहीं आती, उर्दू भी नहीं आती, और ये राइटर है। मैंने कहा साहब हमारी तो कहानियां छपती हैं, हिंदी अच्छी खासी आती है, उर्दू आती है, अंग्रेजी आती है, अगर ये फिल्में लिख सकते हैं तो हम क्यों नहीं लिख सकते। और साहब फिर एक दूसरा एहसास ये हुआ कि शुरू में तो कुछ एक्सप्लॉइट होना पड़ेगा तभी ये लोग दोस्ती करेंगे, नहीं तो ये करीब नहीं आने देंगे। तो यूं समझिए कि दो चार महीने मैंने उस राइटर के लिए घोस्ट राइटिंग की, और जब वो मेरे ऊपर डिपेंडेंट हो गया कि सूरज के बिना गुजारा नहीं, तो मैंने कहा साहब ऐसे तो यक तरफा कारोबार नहीं चलेगा, आप कम से कम इतना तो कीजिए कि जहां पर आपका काम ना बने, आपकी कहानी ना बिके, उस डायरेक्टर या प्रोड्यूसर को बोलिए कि सूरज से कहानी सुन लो। अगर आप इतना भी नहीं कर सकते तो मैं आ-, आज से आपके लिए ये घोस्ट राइटिंग बंद करता हूं, क्योंकि ना मेरे को पैसे मिलते हैं ना मुझे क्रेडिट मिलता है। चुनाचे साहब उन्होंने मुआवजे में हमें प्रोड्यूसर से मिलवाया और यूं हुई हमारे फिल्मी सफर की शुरुआत।
तो Suraj Sanim साहब, मदन मोहन जी का संगीत जो कि लता जी की आवाज के साथ मिलकर के जादू पैदा करता है, उनका कौन सा गीत पसंद है आपको?
उनके जितने भी गाने उन्होंने आज तक किए ना, सारे के सारे मुझे पसंद हैं, लेकिन जाहिर है इस प्रोग्राम में वो सारे गाने सुनाए नहीं जा सकते। तो एक गाना है दस्तक का, माई रे मैं कहाँ से कहूँ पीड़ जिया।
आपकी जो शख्सियत है वो एक राइटर की है आज, लेकिन अगर आप राइटर ना होते तो क्या होते?
आपको एक बात बताऊं, हम में से हर आदमी जो इस दुनिया में आया है ना, उसको एक सबसे बड़ा डर है मौत का। मरने से घबराता है और वो तरीके ढूंढता है कि मैं किसी तरीके से अमर हो जाऊं। तो आदमी ने अमर होने के तरीके जो ढूंढे हैं वो ये है कि वो राइटर बन जाए, शायर बन जाए, अ, या पेंटर बन जाए, कि जब मैं मर जाऊंगा तो मेरे मरने के बाद भी मेरा कलाम, मेरी कहानियां, मेरे नावल ये दुनिया में बाकी रहेंगे और मैं इमॉर्टल हो जाऊंगा, अमर हो जाऊंगा। हाँ, ये बात और है कि जब मैंने लिखना शुरू किया कहानियां तो पता चला कि ये किताबें भी बाकी नहीं रहती, इनको दीमक चाट जाती है। तो मैंने सोचा फिल्में तो हमेशा रहती हैं कि जो फिल्म मैंने बीस साल पहले देखी थी उसके आज भी प्रिंट है, आज भी सिनेमा में चलती है, तो शायद फिल्मों में आदमी आकर अमर होता है।
अब मैं आपको क्या बताऊं, कहते हुए शर्म आ रही है, फिल्मों में आकर भी पता चला कि तो भी आदमी अमर नहीं होता। ये फिल्मों के रंग भी उड़ जाते हैं, प्रिंट ख़त्म हो जाते हैं और लॉक हो जाते हैं ये कहीं दूर म्यूजियम में पूना के फिल्म इंस्टीट्यूट के, और इन्हें भी कोई नहीं देखता। मैं वही बात कह रहा हूं कि मैं पल दो पल का शायर हूं, पल दो पल मेरी कहानी।
जैसे एक सवाल लोगों के मन में उठता है कि जो साहित्यिक अभिरुचि के लेखक हैं, यानी लिटरेरी बैकग्राउंड के जो राइटर्स हैं, वो आज फिल्मों में क्यों नहीं है, क्यों खप नहीं पा रहे हैं, या वो उन्हें काम क्यों नहीं मिल रहा, उस तरह की फिल्में बन के सामने क्यों नहीं आ रही हैं?
आइए एक बात समझ लें कि लिटरेचर में और फिल्मों में फ़र्क क्या है। लिटरेचर किताबें वो लोग पढ़ते हैं जो पढ़े लिखे हैं। किताबें पढ़ने के लिए पढ़ा लिखा होना बहुत ज़रूरी है। फिल्में वो लोग देखते हैं जो अनपढ़ हैं, जाहिल हैं, हमारी यानी मेजॉरिटी जो है वो उन लोगों की है। तो पढ़े लिखे लोग जो हैं वो माइनॉरिटी में आ जाते हैं और वो फिल्म को हिट नहीं कर सकते, थिएटर का हाल फुल नहीं कर सकते।
जी।
तो ज़रूरी है कि इन लोगों के लिए जो लोग फिल्में लिखें, जो लोग फिल्में बनाएं, उनकी अपनी अकल भी उनकी लेवल पर होनी चाहिए, एक प्रोफेसर की लेवल पर नहीं होनी चाहिए। मैं ये कह रहा हूं कि प्राइमरी क्लास के बच्चे को पढ़ाने के लिए एक प्रोफेसर किस्म का पीएचडी आदमी नाकाम हो जाएगा, उसको पढ़ाने के लिए अपना चार छः आठ जमातें पढ़ा हुआ आदमी होना चाहिए। तो इसलिए इस किस्म के लोग हैं फिल्मों में, क्योंकि देखने वाले लोग इस किस्म के हैं।
आज हर फिल्म मेकर कहता है अच्छे राइटर्स की कमी है, जबकि सारे पुराने दिग्गज अभी मौजूद हैं, कुछ एक को छोड़कर। Suraj Sanim साहब, इसमें क्या, इसकी वजह क्या है, कौन जिम्मेदार है इस चीज का? मूल लेखन आज की, आज की जो फिल्म बनाने की विधा है उसमें स्वीकार्य नहीं है।
जी नहीं,
ओरिजिनल राइटिंग किसी प्रोड्यूसर को नहीं चाहिए, कहीं की कॉपी या कोई हिट फिल्म का रीमेक, कुछ इस तरह की चीजों को आपके द्वारा उसको लिखवा लेते हैं, मतलब रीराइटिंग करवाते हैं, राइटिंग नहीं होती अब।
ईमानदारी की बात तो यही है जो आप कह रहे हैं। ये बात अलग है कि साल में तीन चार ऐसी फिल्में बन जाती हैं जिनकी, जिनका लेखन ओरिजिनल होता है। जैसे इन दिनों फिल्म आई दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे, मेरे ख्याल में ये किसी भी अंग्रेजी फिल्म या हिंदी फिल्म की नकल नहीं थी, ये ओरिजिनल थी।
अब फिर एक गीत एस डी बर्मन जैसे बुजुर्ग संगीतकार का हम आपकी पसंद का सुनाना चाहेंगे। आप बताएंगे आपकी अपनी पसंद क्या है एस डी बर्मन साहब के खजाने से?
मैं चाहूंगा कि एस डी बर्मन का गाना सुनाना है तो एस डी बर्मन की आवाज़ भी सुने।
जी।
तो बंदिनी फिल्म में उन्होंने गाना गाया था, मेरे साजन है उस पार मैं मनमार।
बहुत मशहूर लेखक जैसे प्रेमचंद जी की कृतियों पे कई फिल्में बनी और प्रेमचंद जी को हम पढ़ते हैं तो उसमें बहुत गहरे बैठ के पढ़ते हैं, लेकिन उन्हीं की फिल्म, उनकी कहानी पर जो फिल्में बनी उनको देखने के बाद मुझे लगता है कि जो दृश्य ये विधा है विजुअल मीडिया, ये उस अक्स को उतार ही नहीं पाता कहानी की सेल्यूलाइड पे, इस वजह से वो बात नहीं बनती, या मेकर्स ने उतना संजीदा होकर के उस पर काम नहीं किया कि फिल्म में वो बात नहीं नजर आती जो उनके लेखन में नजर आती है।
शुक्ला जी, आइए पहले उन फिल्मों का जिक्र करें जो उनकी कहानियों पर बनी है।
जी।
एक फिल्म है गबन, जो ऋषिकेश मुखर्जी जैसे काबिल डायरेक्टर ने बनाई। मैंने वो फिल्म देखी है, फिल्म बहुत खूबसूरत थी और उसमें गहराई थी, वो गहराई जो मुंशी प्रेमचंद के नावल में थी। दो बैलों की कथा को बनाया हीरा मोती के नाम से, मेरा ख्याल वो फिल्म भी बहुत अच्छी थी। फिर सत्यजीत रे जैसे डायरेक्टर ने शतरंज के खिलाड़ी बनाई और ये पिक्चर पूरी दुनिया में इसने वाह वाह की, वाह वाह हासिल की। और इसके अलावा उनके कौन से नावल पर फिल्म बनी है? हाँ, गोदान बनी, राजकुमार थे, कामनी कौशल थे, वो फिल्म भी काफी अच्छी थी। तो ये कहना कि उनके नावलों पर या उनकी कहानियों पर, हाँ सत्यजीत रे ने एक और कहानी पर भी बना, वो शॉर्ट फिल्म भी बनाई थी उनकी, जिसमें स्मिता पाटिल थी, ओमपुरी थे। तो ये कहना कि इन लोगों ने उनकी कृति के साथ जस्टिस नहीं की, मैंने कहा इनके साथ ज्यादती होगी। ये बात अलग है कि ये ऑडियो विजुअल मीडियम है और जो आप पढ़ते हैं वो एक दूसरा मीडियम है, तो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रांसलेट होने में कुछ ना कुछ तो खुशबू जाएगी साहब।
आजकल हर फ्लॉप फिल्म का राइटर हमेशा अखबारों में बयान देता है कि हुजूर हमने तो फिल्म अच्छी लिखी थी, लेकिन प्रोड्यूसर ने हर तीसरे दिन अखबार में यह बात आती है कि फलानी फिल्म आठ करोड़ की बनी और वो फ्लॉप हो गई। और उसके बाद फिर राइटर का बयान आता है उसी अखबार में तीसरे दिन कि हमने जो लिखा था उसको ज्यों का त्यों उतारा नहीं, उसमें कहानी में फेरबदल कर दी।
देखिए, ये राइटर ये बात फिल्म की रिलीज होने के बाद ही क्यों कहते हैं, रिलीज होने से पहले क्यों नहीं कहते? मैं आपको बताऊं क्यों। वो इंतजार कर रहे होते हैं कि अगर तो फिल्म कामयाब होती है तो मैं बोलूंगा कि ये मैंने लिखी और ये इसकी कामयाबी का सेहरा मेरे सर बनना चाहिए क्योंकि मेरी कहानी ही फिल्म की बुनियाद थी। और अगर नाकाम होती है तो उसके बाद वो शोर मचाना शुरू कर देते हैं कि साहब मारा गया, लूट लिया गया, मेरे काम के साथ जस्टिस नहीं हुई। मेरा ख्याल है ऐसा प्रोटेस्ट उन्हें बनने से पहले करना चाहिए।
अब नौशाद साहब का ख्याल आता है, जिन्होंने अपने दौर में ऐसा म्यूजिक दिया है कि सुनने के बाद लगता है कहीं हम गांव में सैर करके आ रहे हैं। तो उनकी फिल्मों में से कौन सा, उनके गीतों के खजाने में से आपको कौन सा गीत सबसे ज्यादा पसंद है?
मैं आपको उनका वो गीत सुनाऊंगा जिसमें ना तो आप गांव की सैर करेंगे ना शहर की सैर करेंगे। आप सैर सैर करेंगे तो आत्मा की। अमर में एक गीत है, तेरे सदके बलम ना कर कोई गम, ये समाज ये जहाँ फिर कहाँ।
दोस्तों, ये आपका मनपसंद रेडियो चैनल है विविध भारती। आप सुन रहे हैं कार्यक्रम Celluloid Ke Sitaare. इस कार्यक्रम में आज हमारे मेहमान हैं गीतकार, पटकथा और संवाद लेखक सूरज सनीम। आपसे बातचीत कर रहे हैं सूरज शुक्ला।
ऐसा कहा जाता है कि आजकल की जो फ़िल्में हैं वो बिना कहानी के बनती हैं। इस बात से आप सूरज सनीम साहब सहमत हैं या नहीं? और अगर हैं तो बिना कहानी के बनी हुई फ़िल्म अ, क्या कामयाब हो सकती है? इस बात को आप मानते हैं?
देखिए साहब, एक फ़िल्म इन दिनों ऐसी बनी है जिसमें कहानी नहीं थी और उस फ़िल्म ने पिछले सौ साल की कामयाबी के रिकॉर्ड तोड़े। फ़िल्म का नाम है हम आपके हैं कौन।
जी।
अगर आप मुझे उसकी कहानी सुना सकें तो जो भी आप इनाम मांगे मैं आपको देने को तैयार हूँ। और बाकी मैं आपको दो हज़ार, दस हज़ार ऐसी फ़िल्मों की कहानियाँ सुना सकता हूँ जो नहीं चली हैं। तो ये कहना कि कहानी होने से फ़िल्म चलती है बहुत गलत बात है। हर फ़िल्म की कहानी होती है और हर फ़िल्म उठती है। नाइन्टी परसेंट फ़िल्में उठती है, मेरा मतलब है।
जी। एक और बात कि पुराने ज़माने के लगभग आधे से ज़्यादा फ़िल्में बनाने वाले भी और लिखने वाले भी आज मौजूद होने के बावजूद भी उस तरह की फ़िल्में क्यों नहीं दे पा रहे हैं जैसी फ़िल्में सिक्सटीज, सेवेंटीज और एटीज तक बनती आई?
क्योंकि वो दौर ख़त्म हुआ, उस किस्म के लोग नहीं रहे जो वो ये फ़िल्में देखते थे। ज़माना बदल गया है, एक नई जनरेशन है, ये अपने साथ अपने नए शौक लाई है, अपने नए फैशन लाई है, अपना अपने नए डायरेक्टर लाई है, अपने नए राइटर लाई है। मेरा ख्याल है कि हमें ये कहना बंद करना चाहिए कि पहले पुराने ज़माने में ऐसा होता था। ये दादाओं वाले एटीट्यूड जो है ना बदलने चाहिए। We must make way for the new. नई नस्ल की अपनी नई डिमांड्स होती हैं और उनकी बातें सुननी चाहिए, उनके गीत भी सुनने चाहिए, उनका म्यूज़िक भी सुनना चाहिए।
मतलब यह है कि अगर उस दौर की फ़िल्में बने तो आपका कहना है कि नई पीढ़ी उनको रिजेक्ट कर देगी, उन्हें पसंद नहीं करेगी, इस डर के मारे या बाजारी दबाव के मारे लोग अब उस तरह की फ़िल्में नहीं बनाना चाहेंगे। ये ये कहना चाहते हैं आप?
मैं ये नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि दुनिया में कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं है। नदी की धारा बहती चली जाती है, बदलती चली जाती है। कब फ्राइडे को पोस्टर उतर जाता है, नया पोस्टर आ जाता है, मीना कुमारी चली जाती है और माधुरी दीक्षित आ जाती है, दिलीप कुमार चला जाता है और सलमान खान आ जाता है, ये पता भी नहीं चलता।
नए दौर में नए लोग आते हैं और नए लोग आने चाहिए, इसको हम प्रोसेस ऑफ रिजुविनेशन कहते हैं।
जी जी।
ये होता रहना चाहिए।
सूरज साहब, पहले पिक्चरें चला करती थी कहानियों से, उसके बाद दौर आया लक्ष्मीकांत प्यारेलाल साहब का, और फिर ये कहा जाने लगा कि अब म्यूजिक है जो फिल्मों को चलाता है।
हम्म।
तो उनके दौर के जो गीत रहे हैं वो आप भी उससे वाकिफ हैं, मैं भी वाकिफ हूं, उनमें से आपकी पसंद का कौन सा गीत है जो आप श्रोताओं को सुनाना चाहेंगे?
लक्ष्मीकांत प्यारेलाल का संगीत साहब, एक गाना है, मजरूह साहब ने लिखा, हुई शाम उनका ख्याल आ गया।
इस शहर में जो भी लेखक रहे हैं उनकी कुछ धाराएं यहाँ सुनी गई कि ये राइटर हैं जिनकी ये इस तरह के सब्जेक्ट लिखते हैं, कुछ लोग हैं जो रोमांटिक लिखते हैं, कुछ लोग हैं जो ट्रेजिक लिखते हैं। तो इन लेखन की विधाओं में आपकी विधा कौन सी रही?
मैं ज़ाती तौर पर इंसानी रिश्तों की बात करता हूँ। ये जो रिश्ते बदल जाते हैं ना, कि एक मियाँ बीवी एक दूसरे से बेइंतहा प्यार करते हैं और ना जाने वो प्यार बीच में से कहाँ गायब हो जाता है। रिश्तों का बदलना, रिश्तों का टूटना, रिश्तों का जुड़ना, ये मुझे हमेशा हैरान करता है। और अगर आपने मेरी फिल्में देखी हो तो अक्सर मेरी फिल्मों में ये बात होती है कि जैसे काश है, आवारगी है, आनंद और आनंद है, बदलते टूटते रिश्तों की बात करता हूँ। तो इसको अगर आप कोई नाम देना चाहें, रोमांटिक या रियलिस्टिक या कम्युनिस्टिक, तो पता नहीं, लेबल्स मेरे को कभी इंटरेस्ट नहीं किए।
और एक और सवाल, आपकी फिल्मों की जो लिस्टें हैं उनको देखने के बाद लगता है कि विजय आनंद साहब, देवानंद साहब, इनके साथ आप ज़्यादा जुड़े रहे और ज़्यादा पिक्चरें आपकी जो मशहूर हुई, जैसे छुपा रुस्तम, चोर चोर, डबल क्रॉस, हीरा पन्ना, देश परदेश, एक आनंद और आनंद को छोड़ के अगर देखा जाए तो इनके साथ जो आपका पेयर बना उसकी ज़्यादातर फिल्में मशहूर रहीं। और उसके बाद की पिक्चरें अगर महेश भट्ट जी की देखें और राज खोसला जी की मैं तुलसी तेरे आंगन की ऑफकोर्स हिट थी, बाकी जो फिल्में हैं वो दूसरे सेटअप में जब आप गए तो उनको वो मशहूरी नहीं मिल पाई। तो क्या आप ये मानते हैं कि एक टीम वर्क है जो फिल्म को चलाता है और लगातार एक टीम के साथ जुड़े रहना ही आदमी को कामयाब बनाता है? टीम वर्क पे आप कितना भरोसा करते हैं?
देखिए जी, दो बातें की हैं आपने। ये कहना कि देवानंद के बाद की जो फिल्में हैं मेरी वो अच्छी या कामयाब नहीं रहीं, गलत होगा, क्योंकि एक टारगेट ऑडियंस होता है जिसके लिए आप फिल्म बना रहे होते हैं। अगर मैंने टीवी ऑडियंस के लिए जन्म बनाई है या डैडी बनाई है या जीवन संध्या बनाई है तो उसे वो टारगेट ऑडियंस मिला, वो कामयाबी मिली, वो शोहरत मिली। Gardish is a silver jubilee film.
तो ऐसा नहीं है कि बल्कि इन फ़िल्मों को से मैंने ज़्यादा नाम पाया, ज़्यादा शोहरत पाई, बल्कि यानी हीरा पन्ना जैसी फ़िल्मों से। तो आइए दूसरा पहलू है आपके सवाल का। तो ये सही है कि फ़िल्म का मीडियम जो है एक अकेले आदमी का मीडियम नहीं है, इंडिविजुअल का मीडियम नहीं है। एक शॉट जब होता है तो उसके पीछे सौ आदमी खड़े होते हैं। तो writer, director, cameraman, lightman, artist, सौ आदमियों की मिली जुली मेहनत जो होती है वो एक फ्रेम में आती है। तो अगर कोई अकेला आदमी अपने आप को फ़िल्म की कामयाबी के लिए जिम्मेदार समझे या किसी अकेले आदमी पर ये इल्ज़ाम थोपा जाए कि फ़िल्म नाकाम हुई है, वो रिस्पॉन्सिबल है, ऐसा नहीं होगा। ये पूरा टीम वर्क है और जो आदमी टीम में काम नहीं कर सकता वो इस पेशे में कामयाब नहीं हो सकता। कामयाबी के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप दूसरे की बात सुने, दूसरे को अपनी बात सुनाएँ।
कामयाबी से ख्याल आया एक कामयाब म्यूजिक डायरेक्टर का, शंकर जयकिशन, जिनके लगभग हर गीत कामयाब रहे। तो उन कामयाब गीतों की लिस्ट में से आप कौन सा गीत चुनेंगे श्रोताओं के लिए?
हाँ, दिल अपना और प्रीत पराई, अजीब दास्तां है ये।
Suraj Sanim साहब, अब फिल्मों के बाद एक नई विधा शुरू हुई धारावाहिकों की, और धारावाहिकों की शुरुआत ने एक नए राइटर्स की बिल्कुल एक काफी अच्छी खासी संख्या में मौजूदगी का एहसास कराया बंबई में, और कई एक सीरियल जैसे हम लोग, खानदान अच्छे भी आए। आपका झुकाव सीरियलों की तरफ क्यों नहीं हुआ?
पहली बात तो यह है कि साहब, सीरियल लिखने के लिए बहुत पन्ने काले करने पड़ते हैं। शायद आपको पता नहीं कि एक तेईस मिनट का एपिसोड लिखने के लिए इक्कीस बाई फुल स्केप के पन्ने लिखने पड़ते हैं। और दूसरी बात यह है कि ये टाइम बाउंड होता है। जब टीवी पर आना शुरू होता है तो हर सात दिन में आपको एक एपिसोड डिलीवर करना पड़ता है। तो यूँ समझिए कि एक तलवार सर पर लटकी रहती है कि अब कि अगर ये एपिसोड पूरा नहीं हुआ, आज अगर ये नहीं लिखा गया तो कल शूट नहीं होगा, कल शूट नहीं होगा तो परसों जा नहीं पाएगा और लोग आप पर इल्ज़ाम देंगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि मैंने ये काम किया नहीं है। मैंने दो तीन अपना सीरियल लिखे हैं। एक शायद आपने प्रोजेक्ट टाइगर नाम से एक आता था, रक्षक नाम से एक सीरियल आता था जो जंगलात के बारे में था, जो एनवायरनमेंट के बारे में था, वो मेरा लिखा हुआ था और काफ़ी कामयाब रहा था। और अभी एक दो मैंने ऐसे काम किए हैं एक्सपेरिमेंटल तौर पर, तो लेकिन बाकायदगी से नहीं कर पाऊँगा क्योंकि फ़िल्में मेरा पहली प्रायोरिटी है। और वो फिर है कि अभी ज़िंदगी के सहारे बहुत हैं, मैं क्यों डूब जाऊँ, किनारे बहुत हैं।
मतलब आप उन्मुक्त लेखन के हिमायती हैं, वो बंदिशें और टाइम बाउंड कोई भी काम करना आपको फिल्मों से चूँकि आप आए हैं इस वजह से शायद ये इस तरह का काम आपको पसंद ना हो।
मैंने बोला ना कि अगर तो मजबूरी हो कि साहब फिल्मों से निकाल दिया जाऊँ तो शायद मजबूरी में मैं वो काम करने लगूं जो अब तक नहीं किया।
कहानी लेखन के साथ साथ आपने कुछ फ़िल्मों के गीत भी लिखे हैं, तो क्या आप अपने गीतों के बारे में कुछ हमारे श्रोताओं को बताएँगे?
जी हाँ, पहली बार मैंने गीत लिखे फ़िल्म जन्म के लिए, फिर जीवन संध्या, डैडी, रिहाई, सात आसमान, सौ करोड़, ऐसे दस बारह फ़िल्म के गाने गाने लिख चुका हूँ। लेकिन मेरी पहचान जो है वो एज ए स्क्रिप्ट राइटर है, एज ए गीतकार नहीं है।
फिर भी मैं बप्पी लहरी के साथ आपका काफ़ी एसोसिएशन रहा है, तो उनके साथ आपने जो भी गीत लिखा हो, जो उन्होंने उसको म्यूज़िक दिया हो, उसमें से एक गीत हम अपने श्रोताओं को सुनवाना चाहेंगे, लेकिन पसंद आपकी।
देव साहब, देवानंद साहब की डायरेक्शन की फ़िल्म है सौ करोड़, उसमें लता मंगेशकर ने गीत गाया था, प्यार के लिए बनी मैं, प्यार के लिए रची मैं, प्यार के लिए सजी मैं।
Suraj Sanim साहब, हम बहुत सवाल आपसे करना चाहते हैं, लेकिन अभी मुझे लग रहा है कि आपने अपने बारे में कुछ बताया नहीं पूरा, काफ़ी कुछ रह जा रहा है, जैसे कि आपका परिवार और आपका यहाँ जो लेखन का एक समाज है, मतलब कौन-कौन से वो लोग हैं, वो हमसफ़र जो आपके साथ बंबई में बहुत दूर तक चले, इनके बारे में कुछ आप बताएँगे?
देखिए साहब, जहाँ तक बात रही परिवार की, तो मैं दुनिया में अकेला हूँ। मेरी माँ के जाने के बाद मेरा परिवार ख़त्म हो गया, एब्सोल्युटली अलोन। और जब मैं ये कहता हूँ अकेला हूँ, तो हर मानी में मैं कह रहा हूँ कि मैं अकेला हूँ। और सफ़र में कोई ज़्यादा साथ देता नहीं है। लोग एक कदम दो कदम ही साथ चलते हैं, फिर अपनी अपनी राह चले जाते हैं।
सूरज सनीम साहब, आपने हेमा जी के साथ एक पिक्चर की थी, दिल आसना है, और उस पिक्चर के बारे में कहा गया कि वो पिक्चर हिंदुस्तानी जो रिवायत है, जो यहाँ का सोशल सिस्टम है, उसके खिलाफ थी वो पिक्चर।
हम्म। वो क्या है, हेमा जी एक यूरोपियन सीरियल था लेस, उसके ऊपर एक फ़िल्म बनाना चाहती थी और उन्होंने मुझे कहा कि इस पर फ़िल्म बनाते हैं। मैंने उन्हें मना भी किया, लेकिन उन्होंने नहीं मानी और उन्होंने फ़िल्म शुरू कर दी किसी दूसरे राइटर के साथ। तो हाफ वे में उन्होंने मुझे बुलाया कि अब तुम्ही को करना है। अब जबकि वो कमिट कर ही चुकी थी, सारी सार का साइन हो चुकी थी, आउटडोर शेड्यूल प्लान हो चुका था जयपुर का, तो मैं भी उनके साथ हो लिया। ऐसा होता रहता है ज़िंदगी में।
आपने सूरज साहब एक और पिक्चर की थी रिहाई, जो राजस्थानी परिवेश की थी, और उसमें भी काफ़ी बोल्ड तरीके से आपने किया था, अरुणा राजेश जी ने डायरेक्ट किया था उसे। आप जैसे संजीदा लेखक से इस तरह की उम्मीद तो नहीं की जा सकती।
मेरे ख्याल में अगर आप मेरे को संजीदा राइटर मानते हैं तो फिर रिहाई बहुत ही संजीदा फ़िल्म है।
ये एक फेमिनिस्ट किस्म की फ़िल्म है जिसमें ये सवाल पूछा गया है कि जिन कामों को लोग अपने लिए जायज़ समझते हैं, वही बातें औरतों के लिए गुनाह क्यों हो जाती हैं? वो बातें जिसको आप अपनी छोटी सी गलती भी नहीं समझते, उसके लिए आप उनकी ज़िंदगी लेने को तैयार हो जाते हैं। उसमें कुछ सवाल उठाए गए थे। मेरा ख्याल है उन सवालों का जवाब अभी तक मर्दों ने दिया नहीं है। और या शायद फिर आपने फ़िल्म नहीं देखी।
हुजूर, मैंने फ़िल्म देखी है और उसको देखने के बाद हमने ही नहीं, जिन्होंने देखी, यहाँ तक कि अखबारों में कई बार ये बात आई कि इतनी बोल्ड फ़िल्मों के लिए अभी हिंदुस्तान तैयार नहीं है।
तो तैयार होना चाहिए उन्हें, तैयार करना चाहिए हमें। ये कब तक आप औरतों को भेड़ बकरियाँ समझते रहेंगे, उनको दूसरे दर्जे की चीज़ समझते रहेंगे? भगवान ने उन्हें शक्ति बनाया है, मर्दों से ज़्यादा ताकतवर बनाया है। और वक्त आ गया है कि आप पार्लियामेंट में भी और असेंबली में भी और समाज में भी उन्हें बराबर का दर्जा दिया जाए।
आप सूरज सनीम साहब फुर्सत के क्षणों में क्या करते हैं? मेरा मतलब आपकी हॉबीज क्या हैं?
फुर्सत के क्षणों में किताबें पढ़ता हूँ, म्यूज़िक सुनता हूँ, टीवी देखता हूँ, अपने आप से बातें करता हूँ।
सूरज सनीम साहब, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर और हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं कि आप हमारे साथ यहाँ इतनी देर तक रहे और आपने अपने जो भी बेबाक तरीके से जितने हमारे श्रोताओं तक अपनी बात पहुंचाई है, इस बात के लिए हम आपके शुक्रगुजार हैं। नमस्कार।
मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपका और इन सब श्रोताओं का जिन्होंने इतने सब्र के साथ ये प्रोग्राम सुना, विविध भारती वालों का जिन्होंने मुझे इस प्रोग्राम के लिए निमंत्रण दिया। Thank you very much.
Celluloid Ke Sitaare इस कार्यक्रम में आज के हमारे मेहमान थे गीतकार, पटकथा और संवाद लेखक सूरज सनीम। आपसे बातचीत कर रहे थे सूरज शुक्ला। दोस्तों, इस कार्यक्रम को तैयार करने में तकनीकी सहयोग दिया कुसुम जाधव ने। कार्यक्रम की प्रस्तुत करता है शकुंतला पंडित। अगले हफ्ते फिर किसी सितारे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। नमस्कार।
Celluloid Ke Sitaare.